हेलो दोस्तों, मैं ऋतुराज सिंह एक बार फिर से स्वागत करता हूं एक नई वीडियो में। और आज का जो हमारा टॉपिक है वो राजस्थान कला संस्कृति से संबंधित है। Rajasthan CET 2022-23 के लिए सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न और ऐसे प्रश्न जो हर एग्जाम में बार-बार रिपीट होते हैं। इस वीडियो में आपके लिए वन लाइनर क्वेश्चन है जो कि सटीक सीधे-सीधे एग्जाम में बार-बार रिपीट होते हैं। पहला जो प्रश्न है वो है रणकपुर जैन मंदिर किस नदी के तट पर स्थित है? तो दोस्तों रणकपुर जैन मंदिर मथाई नदी के तट पर स्थित है। दूसरा जो प्रश्न है वो है कि किस मंदिर के बारे में कहा जाता है कि उसके निर्माण में पानी के स्थान पर घी का इस्तेमाल किया गया था? तो इसका जो आंसर है वो है भांडा शाह जैन मंदिर जो कि बीकानेर में स्थित है। अगला प्रश्न है प्रसिद्ध बेणेश्वर धाम कहाँ स्थित है? तो प्रसिद्ध बेणेश्वर धाम डूंगरपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है पटवों की हवेली कहाँ स्थित है? तो दोस्तों पटवों की हवेली जैसलमेर में स्थित है। नेक्स्ट प्रश्न, चौरासी खंभों की छतरी कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर होगा बूंदी में। अगला प्रश्न है माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर प्रसिद्ध है। तो माउंट आबू में दिलवाड़ा मंदिर जैन मंदिर कला हेतु प्रसिद्ध है। अगला प्रश्न है आभानेरी दौसा में स्थित प्राचीन बावड़ी किस नाम से जानी जाती है? तो इसका सही आंसर है चांद बावड़ी। अगला प्रश्न है दोस्तों राजस्थान में मेवा नगर प्रसिद्ध है। आंसर है पार्श्वनाथ जैन मंदिर के लिए। नौवां क्वेश्चन है मल्लीनाथ जी का मंदिर स्थित है। तो इसका आंसर है तिलवाड़ा बाड़मेर में। दसवां प्रश्न है नागौर किस सूफी संत की दरगाह के लिए प्रसिद्ध है? तो इसका सही आंसर होगा हमीमुद्दीन। ग्यारहवां प्रश्न है गोगामेड़ी मंदिर राजस्थान के किस जिले में स्थित है? तो इसका आंसर है हनुमानगढ़। अगला प्रश्न है अस्सी खंभों की छतरी स्थित है। तो दोस्तों अस्सी खंभों की छतरी अलवर के अंदर स्थित है। अगला प्रश्न है प्रसिद्ध किराड़ू मंदिर किस शैली के हैं? तो प्रसिद्ध किराड़ू मंदिर गुर्जर प्रतिहार शैली के हैं। चौदहवां नंबर का प्रश्न है लोक देवी जीण माता का मंदिर स्थित है। आंसर है सीकर। अगला प्रश्न है रणकपुर के जैन मंदिर हैं। तो दोस्तों रणकपुर के जैन मंदिर सॉरी रणकपुर के मंदिर हैं तो आंसर है जैन मंदिर। सोलहवां क्वेश्चन है त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर किस जिले में है? तो इसका सही आंसर है राजसमंद। अगला प्रश्न है रणकपुर मंदिर किस तीर्थ को समर्पित है? तो आंसर है आदिनाथ। अट्ठारहवां प्रश्न है, सुंदा माता का मंदिर स्थित है। तो सुंदा माता का जो मंदिर है वो जालोर में स्थित है। उन्नीसवां प्रश्न है, शीतला माता के मंदिर का निर्माण कहाँ एवं किसके द्वारा करवाया गया? तो इसका जो सही आंसर है चाकसू में जयपुर नरेश माधो सिंह के द्वारा। बीसवां प्रश्न है, जगत उदयपुर स्थित किस देवी के मंदिर को शक्तिपीठ कहते हैं? तो आंसर सही होगा इसका अंबिका माता। अगला प्रश्न है, लोक देवता तेजाजी महाराज का पवित्र स्थल बांसी दुगारी कहाँ स्थित है? तो इसका सही आंसर होगा बूंदी। अगला बाईसवां नंबर का प्रश्न है, भारतीय डाक विभाग ने किस लोक देवता की फड़ पर डाक टिकट जारी किया है? तो इसका सही आंसर है देवनारायण जी की फड़ पर। तेईसवां क्वेश्चन है, गोगा जी का प्रमुख मेला गोगा मेड़ी हनुमानगढ़ में भरता है, जबकि दूसरा मेला कहाँ भरता है? तो इसका सही आंसर है गोगा जी की ओल्डी सांचोर, जो कि जालोर में है। चौबीस नंबर का प्रश्न है, लोक देवता मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ पर है? तो दोस्तों लोक देवता मल्लीनाथ जी का जो मंदिर है वो तिलवाड़ा बाड़मेर के अंदर है। पच्चीस नंबर प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक महत्वपूर्ण लोक देवता माने जाते हैं, तो इसका सही आंसर है तेजाजी। अगला प्रश्न है, राजस्थान की सबसे लोकप्रिय फड़ कौन सी है? तो राजस्थान की सबसे लोकप्रिय फड़ पाबू जी की फड़ को माना जाता है। सत्ताईसवां प्रश्न है, नाथ संप्रदाय के केंद्रीय मठ की स्थापना किस स्थान पर हुई थी? तो इसका सही आंसर है जोधपुर। अट्ठाईसवां प्रश्न है, सन्यासियों के सुल्तान के उपनाम से जाना जाता है। सही आंसर है हमीमुद्दीन। अगला उनतीस नंबर का प्रश्न है, समराथल धोरा स्थित है। तो समराथल धोरा बीकानेर में स्थित है। अगला प्रश्न है, धन्नाजी यानी राजस्थान के वह संत जो राजस्थान छोड़कर बनारस गए और रामानंद के शिष्य बन गए, तो इसका सही आंसर है धन्ना जी। इकतीसवां प्रश्न है, राजस्थान का वह कौन सा संत है जिसने फतेहपुर सीकरी में अकबर से भेंट की थी? तो इसका सही आंसर होगा दादू दयाल। बत्तीसवां क्वेश्चन है, बाड़मेर जिले में तिलवाड़ा गांव में स्थित मंदिर किस लोक देवता से संबंधित है? तो इसका सही आंसर होगा मल्लीनाथ जी लोक देवता से संबंधित। अगला जो प्रश्न है तैंतीसवां, वो है जसनाथी संप्रदाय की उत्पत्ति राजस्थान की किस रियासत राज्य में हुई? तो इसका सही आंसर होगा बीकानेर रियासत राज्य में।
चौंतीसवां प्रश्न है, मेवाड़ में एकलिंग महाराज किस संप्रदाय से संबंधित है? तो आंसर होगा लकुलीश संप्रदाय से संबंधित है। पैंतीसवां प्रश्न है, निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ है। तो दोस्तों निम्बार्क संप्रदाय की प्रमुख पीठ सलेमाबाद के अंदर है, जो कि अजमेर में है। छत्तीसवां प्रश्न है, चौहान वंश की कुलदेवी है। तो चौहान वंश की कुलदेवी शाकंभरी देवी है। अगला प्रश्न है सैंतीसवां, जीण माता कौन से राजपूत वंश की कुलदेवी है? तो इसका भी सही आंसर होगा चौहान वंश की। अड़तीसवां प्रश्न है, जैसलमेर के नरेश कुल देवी के रूप में किस देवी की पूजा करते हैं? तो इसका सही आंसर होगा स्वांगिया माता। अर्थात स्वांगिया माता किसकी कुलदेवी है? तो जैसलमेर के राजाओं की कुलदेवी थी। उनचालीसवां क्वेश्चन है, श्री तेजाजी पशु मेले का स्थान है। तो दोस्तों इसका आपको सभी को पता है कि पर्वतसर नागौर के अंदर तेजाजी पशु मेला लगता है। अगला प्रश्न है, राजस्थान की एक ऐसी देवी का मंदिर जहां चूहे बहुत अधिक संख्या में निवास करते हैं, तो आंसर होगा करणी माता, जो कि देशनोक बीकानेर के अंदर है। अगला जो प्रश्न है वो है राजस्थान में ऊंट बीमार होने पर किस देवता की पूजा की जाती है? तो सही आंसर होगा पाबूजी। बयालीसवां प्रश्न है, कुशाल माता का भव्य मंदिर जिसका निर्माण महाराणा कुंभा ने करवाया था कहाँ है? तो बदनौर में है। तैंतालीसवां प्रश्न है दोस्तों, आशापुरा माता किस वंश की कुलदेवी है? तो इसका सही आंसर है चौहान वंश की कुलदेवी है। चौवालीसवां क्वेश्चन है, लोक देवता पाबूजी का जन्म स्थान। तो लोक देवता पाबूजी का जन्म स्थान कोलूमंड फलोदी जोधपुर के अंदर है। अगला जो प्रश्न है दोस्तों पैंतालीसवां प्रश्न, किस लोक देवता ने देवल चारणी की गाय को छुड़ाने के लिए अपने प्राणोत्सर्ग के अर्थात वीर गति को प्राप्त हो गए? तो इसका सही आंसर होगा पाबूजी। छियालीसवां प्रश्न है, ऊँटों की पालक जाति रायका या रेबारी के आराध्य देव हैं, तो इसका भी सही आंसर होगा पाबूजी। सैंतालीस नंबर का प्रश्न है, प्लेग रक्षक एवं ऊँटों के देवता के रूप में लोकप्रिय हैं, तो इसका भी सही आंसर दोस्तों पाबूजी होगा। नंबर अड़तालीसवां प्रश्न है, पाबूजी से संबंधित गाथा गीत पाबूजी के पवाड़े किस वाद्य यंत्र के साथ नायक व रेबारी जाति द्वारा गाए जाते हैं? तो इसका सही आंसर होगा माठ वाद्य यंत्र। आज का हमारा सेकंड लास्ट प्रश्न है, पाबूजी के जीवन पर एक महत्वपूर्ण रचना पाबू प्रकाश किसके द्वारा लिखी गई? तो इसका सही आंसर होगा आसिया मोरजी के द्वारा। और आज का अंतिम प्रश्न है दोस्तों, गोगा जी का जन्म स्थान है, तो गोगा जी का जन्म स्थान है ददरेवा चूरू।
मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और रोज़ ऐसे 50 क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो कि हर एग्ज़ाम के लिए महत्वपूर्ण है।